सिराज, सुंदर और उमरान ने दिए शुरुआती झटके, लेकिन एक बार फिर मेहँदी हसन ने ऐसी मेहंदी रचाई कि मेजबान बांग्लादेश ने किया पलटवार। मेहंदी के साथ महमूदुल्लाह की जोड़ी बन गई भारत के रास्ते का सबसे बड़ा कांटा, जिसके चलते मेजबानों ने लगातार दूसरे मुकाबले में टीम इंडिया के सामने खड़ी कर दी बड़ी चुनौती। तो कैसे पहली पारी में अच्छी शुरुआत के बावजूद अंत में बिखर गई टीम इंडिया? क्या रहा मुकाबले का अब तक का हाल? कैसे मेहंदी हसन मिराज ने फिर से भारतीय गेंदबाजों के नाक में दम कर दिया? इस रिपोर्ट में हम देंगे आपको पूरी जानकारी। भारत और बांग्लादेश के बीच दूसरा वनडे मुकाबला शेरे बांग्ला स्टेडियम बीरपुर में खेला गया, जहां लगातार दूसरे मैच में बांग्लादेश के कप्तान लिटन दास ने टॉस जीता, लेकिन इस बार पहले गेंदबाजी की जगह उन्होंने बल्लेबाजी का फैसला किया, पर उनका ये फैसला बांग्लादेश को ले डूबा। और दूसरे ही ओवर में आपको बता दें कि टीम इंडिया के स्टार गेंदबाज मोहम्मद सिराज ने अनामुल को चलता कर दिया और भारत को पहली कामयाबी दिलाई। सिराज का कहर यहीं पर नहीं थमा। पावर प्ले खत्म होते होते उन्होंने बांग्लादेशी कप्तान लिटन दास को भी रास्ते से निपटा दिया और केवल उनतालीस के स्कोर पर दोनों सलामी बल्लेबाज पवेलियन लौट गए। इससे पहले कि अनुभवी ऑलराउंडर शाकिब अल हसन बांग्लादेश की पारी को संभाल पाते, भारत की रफ्तार के सौदागर यानी कि umran malik ने एक सौ इक्यावन की रफ्तार से एक ऐसी खतरनाक गेंद डाली कि जब तक नजमुल हसन शांतो का बल्ला नीचे आता तब तक गेंद ने स्टंप्स को बिखेर दिया और बावन के स्कोर पर बांग्लादेश को तीसरा झटका लगा और यहां से पारी संभालने की जिम्मेदारी उनके दो सबसे अनुभवी शाकिब और मुशफिकुर रहीम के ऊपर थी। लेकिन इस मुकाबले में दोनों ही बड़े नाम एक के बाद एक चलते बने। वॉशिंगटन सुंदर की फिरकी ने बांग्लादेश की कमर तोड़कर रख दी। पहले शाकिब और फिर उसके बाद एक ही ओवर में मुशफिकुर रहीम और अफीफ को लगातार दो गेंदों के अंदर सुंदर ने बाहर का रास्ता दिखा दिया और केवल उनहत्तर गेंदों के अंदर छह विकेट खोकर मेजबान बिल्कुल ही लाचार नजर आ रहे थे। और तब भारतीय टीम के पास बांग्लादेश की पारी को जल्द से जल्द समेटने का एक सुनहरा मौका था, लेकिन इसके बाद जो हुआ उसने सभी भारतीय क्रिकेट फैंस को हैरान और परेशान करके रख दिया। पिछले मुकाबले के हीरो मेहँदी हसन मिराज एक बार फिर से भारतीय टीम के रास्ते में आ गए और इस बार उनका साथ महमूदुल्लाह ने दिया। जी हां, जहां पर दोनों ने एक साथ शानदार साझेदारी निभाकर टीम को संकट से बाहर निकाला और भारतीय टीम के कई उम्मीदों पर पानी फेर दिया। उनहत्तर पर छह से महमूदुल्लाह और मेहंदी की जोड़ी ने शतकीय साझेदारी कर डाली और इस मुकाबले में रोहित शर्मा के चोटिल होने के चलते स्टैंड इन कप्तान केएल राहुल का बीच के ओवरों में थोड़ा डिफेंसिव अप्रोच टीम इंडिया पर भारी पड़ गया और अपनी वापसी पर अक्षर पटेल बिल्कुल फीके नजर आए और सुंदर ने तीन विकेट जरूर निकाले, लेकिन जहां जरूरत ज्यादा तेज गेंदबाजों को लगाकर बांग्लादेशी पारी को निपटाने की थी, वहां दोनों छोर से स्पिन गेंदबाजी का इस्तेमाल हुआ, जिसके चलते मेहंदी और महमूदुल्लाह को सेट होने का पर्याप्त मौका मिला और जब तक तेज गेंदबाज वापस लौट पाते तब तक काफी देर हो चुकी थी। उनहत्तर पर छह के बाद महमूदुल्लाह और मेहंदी की जोड़ी ने मिलकर लगातार बाउंड्री की बरसात कर दी और दोनों ने अपने अपने अर्धशतक पूरे कर लिए और बांग्लादेश को दो सौ रनों के पार पहुंचा दिया।
महमूदुल्लाह और मेहँदी हसन ने मिलकर सातवें विकेट के लिए रिकॉर्ड 148 रनों की साझेदारी कर डाली और भारत बिल्कुल बैकफुट पर था। लेकिन तभी जहां बड़े बड़े गेंदबाज फ्लॉप हो रहे थे, भारत के नए स्पीडस्टर umran malik की गति ने आखिरकार अपना कमाल दिखा दिया और महमूदुल्लाह को 77 के निजी स्कोर पर पवेलियन भेजकर आखिरकार umran malik ने यह साझेदारी तोड़ी और भारत को इस मुकाबले में वापसी दिलाई। जी हां, अब यहां से बांग्लादेश की टीम बहुत मजबूत बन चुकी थी और भारतीय टीम के लिए कमबैक करना एक मुश्किल लग रहा था। अब दोस्तों, आपको क्या लगता है कि इस मुकाबले को जीतकर सीरीज बराबर करने में भारतीय टीम कामयाब हो पाएगी या फिर बांग्लादेश भारत को ये सीरीज हरा देगा? क्या आपका जवाब है नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए और ऐसी ही खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। धन्यवाद।